Let us move further, Primary Productivity. अभी किसी एक इंपॉर्टेंट पार्ट पे चल रहे हैं हम, जो पार्ट हमारी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट है, है ना। समझना मेरी बात। मैंने थोड़ी देर पहले प्रोडक्टिविटी के बारे में बात की थी कि प्रोडक्टिविटी जो एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, किस सेंस में बेटा, क्योंकि प्रोडक्टिविटी मतलब आपने एनर्जी बनाई है। ये जो एनर्जी आपने बनाई है, आप कुछ तो खुद यूज़ कर लोगे और कुछ किसी और को दे दोगे। तो some amount of energy you will utilize by yourself and few, uh, I mean some amount of energy you will transfer it to some other, uh, organism, right? कैसे करेंगे वो? फूड चेन के थ्रू करेंगे। तो अगर बायोमास की मैं बात करूँ, Primary Productivity में बनने वाले बायोमास की बात करूँ, तो वो बायोमास मेरे लिए ओवरऑल प्रोडक्टिविटी देने का काम करता है, इजंट इट? समझना मेरी बात को। क्या होता है बेटा, जैसे मान लीजिए, उम, प्लांट्स ने कुछ प्रिपेयर किया है, खुद की बॉडी के लिए कुछ प्रिपेयर किया है, स्टार्च बनाया, खुद ने यूटिलाइज किया है। ये यूटिलाइजेशन से उनका मास धीरे-धीरे बढ़ेगा ना। ऐसी I am not talking, talking about weight. Weight वो होता है फिजिक्स की लैंग्वेज में, वेट वो होता है जहाँ पे आप ग्रेविटी को भी इन्वॉल्व कर लेते हो। I am not at all concern here with gravity, although I am concern, but फिलहाल कंटेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं ग्रेविटी से बिल्कुल भी कनेक्टेड नहीं हूँ अभी। ग्रेविटी छोड़कर हम जो मास लेते हैं उसे बायोमास बोलते हैं। बायोमास का मतलब होता है बेटा लिविंग ऑर्गेनिज्म का मास। किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी का जो पूरा मास है उसे हम बोलते हैं बायोमास। तो क्या आप प्रिपेयर कर सकते हो बायोमास? कर सकते हैं <coughs> सॉरी, कर सकते हैं। बायोमास आप बे-, बिल्कुल बना सकते हो। कैसे बना सकते हो बेटा बायोमास? अगर आप कोई, अ, मेटाबॉलिज्म कर रहे हैं, हमारे प्लांट्स मेटाबॉलिज्म करते हैं और मेटाबॉलिज्म के बाद इनकी बॉडी में कुछ सब्सटेंसेस का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। मेटाबॉलिज्म से हमारी बॉडी में बायोमास बनता है। क्यों बनता है? क्योंकि हमने पहले भी बात की हुई है, मेटाबॉलिज्म मेरे शरीर की एक नॉर्मल एक्टिविटी है, जिस एक्टिविटी के थ्रू शरीर कुछ बनाएगा, बिल्डअप करेगा, है ना। और वो बिल्डअप किसके फॉर्म में होता है? मास के फॉर्म में होता है। तो जब भी आप मेटाबॉलिज्म करेंगे यू विल प्रिपेयर बायोमास। जब भी आप डाइजेशन करेंगे तो हो सकता है बायोमास में कुछ चेंजेस आए। डिकम्पोजिशन में तो डेफिनेटली बायोमास खत्म हो जाना है। हालाँकि डिकम्पोजिशन तो तभी होना है जब वो ऑर्गेनिक, सॉरी, ज-, जब वो लिविंग ऑर्गेनिज्म मर चुका हो, है ना, डेड बॉडी का डिकम्पोजिशन होगा। तो ये जो बायोमास है, ये बायोमास आप कितना बना रहे हैं बेटा, है ना, ये ऑर्गेनिक मैटर आप कितना बना रहे हैं per unit area over a particular time period. You need to remember. देखिए जब भी आप रेट कैलकुलेट करते हो ना बच्चों, रेट में हमेशा पॉइंट ऑफ रेफरेंस लिया जाता है, है ना, टाइम जोड़ा जाता है, बिना टाइम के आप रेट नहीं निकाल सकते। तो कितना ऑर्गेनिक मैटर मतलब बायोमास आपने कितने एरिया में बनाया और कितने टाइम में बनाया, है ना। आप एक साल ले सकते हो, दो साल ले सकते हो, तीन साल ले सकते हो, है ना। आप, अ, किलोमीटर वाइज एरिया ले सकते हो, आप मीटर वाइज भी एरिया ले सकते हो। तो कितना ग्राम वेट आपने या ऑर्गेनिक मैटर आपने प्रिपेयर किया है in a particular time, in a particular area, over a period of time in a particular area. तो यूनिट एरिया में किसी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे बनने वाला जो बायोमास है, जो फोटोसिंथेसिस से आपने बनाया है, उसी को मैं बोलूँगी प्रोडक्टिविटी, राइट। क्योंकि मैंने कुछ प्रिपेयर किया है। और यहाँ क्या प्रिपेयर करना इंपॉर्टेंट था बेटा? बायोमास। क्यों बायोमास प्रिपेयर करना इंपॉर्टेंट था? क्योंकि मुझे उसी से तो एनर्जी मिलने वाली है, राइट। सो प्रोडक्टिविटी का मतलब होता है कि अमाउंट आपने कितना बनाया है। इसको एक्सप्रेस करने के लिए हम वेट है, है ना, बायोमास का कितना, कितना वेट, कितना बायोमास आपने बनाया, तो वेट बात आ गई और इसलिए ग्राम स्क्वायर आ गया। और एनर्जी की बात आ गई, मतलब किलो कैलोरी पर मीटर स्क्वायर आ गया, ठीक है। कितनी energy, biomass is directly related to energy, याद रखिएगा। मैं अगर कुछ खा रही हूँ तो वो खाना मेरे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है उतना जितना मेरे लिए उससे बनने वाली एनर्जी इंपॉर्टेंट है। I hope you are getting. मेरे लिए खाना उतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना इम्पोर्टेंट मेरे लिए उससे बनने वाली एनर्जी है। तो ये जो एनर्जी है ये किलो कैलोरी पर मीटर स्क्वायर में हम एक्सप्रेस करते हैं। ये एक, अ, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन हम बताने की कोशिश कर रहे हैं, जहाँ पे Primary Productivity को अब मैं थोड़ा सा टर्म चेंज करते हुए ग्रॉस, ग्रॉस मतलब टोटल है ना, ग्रॉस Primary Productivity के नाम से अब मैं जानूँगी। So this is now gross Primary Productivity. इस ग्रॉस Primary Productivity को हम यूटिलाइज करने वाले हैं, कुछ हद तक यूटिलाइज करने वाले हैं और कुछ हद तक हम इसे एज इट इज, अ, रहने देंगे, पड़े रहने देंगे। तो ग्रॉस Primary Productivity का मतलब होता है कि टोटल आपने जितना भी ग्लूकोज प्रिपेयर किया है फोटोसिंथेसिस में। फोटोसिंथेसिस में हम स्टार्च नहीं बनाते बेटा, है ना, याद है ना आपको। फोटोसिंथेसिस में हम ग्लूकोज बनाते हैं, ग्लूकोज को सुक्रोज के फॉर्म में ट्रांसपोर्ट करते हैं और फिर हम उसे स्टोर करते हैं, तब उसे ग्लाइकोजन, सॉरी, उसे स्टार्च के फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। रिमेंबर that. सो जितना भी ग्लूकोज आपने फोटोसिंथेसिस में बनाया है उसे मैं बोलती हूँ gross Primary Productivity, we call it as GPP. और जीपीपी जो है ये ग्रॉस में से टोटल जितना आपने बनाया इसमें से कुछ भाग तो यूज करोगे ना बेटा, इजंट it? जैसे हम अर्न करते हैं, है ना, आपको किसी, कहीं किसी जगह से कोई इनकम हुई है, आपने अर्निंग की है, तो उसका कुछ भाग आप सेविंग के लिए रख लेते हैं, कुछ भाग आप यूज़ कर लेते हैं, राइट right? तो वो जो भाग आप यूज़ करते हैं वो किन प्रोसेसेस के लिए यूज़ करते हैं, तो आप समझ ही गए होंगे। थोड़ी देर पहले मैंने आपसे एक टर्म का नाम लिया था which is metabolism. तो हम उस भाग को मेटाबॉलिज्म के लिए यूज़ करते हैं, इजंट it? Metabolism के लिए आप कुछ हिस्सा यूज़ कर रहे हैं और कुछ हिस्सा आपका पड़ा रहेगा। अब मेरे बॉडी में मेटाबॉलिज्म की शुरुआत होती है बेटा रेस्पिरेशन से, इजंट it? तो रेस्पिरेशन जो है ये जब मैं करूँगी तो शरीर में से काफ़ी हद तक एनर्जी का लॉस हो जाना है, ठीक है। मैंने सांस ली, सांस छोड़ी, फिर सांस ली, फिर सांस छोड़ी, ये क्या है? ये एक नॉर्मल एक्टिविटी है आपकी बॉडी की, मेटाबॉलिक एक्टिविटी है। और ये बेस है बच्चों आपके शरीर में होने वाली हर केमिकल रिएक्शन का एक बेस है, क्योंकि मुझे ऑक्सीजन रेस्पिरेशन से, मतलब ब्रीदिंग से ही तो मिलता है, ब्रीदिंग से ही मैं एयर अंदर ले रही हूँ, उस एयर को अंदर लेने के बाद उस ऑक्सीजन को मैं रेस्पिरेशन के थ्रू यूटिलाइज करने वाली हूँ। तो मेरा मेजर इन्वॉल्वमेंट कहाँ हो गया? रेस्पिरेशन में हो गया ना। तो कुल मिलाकर मुझे जितनी टोटल एनर्जी मैंने बनाई है, ग्रॉस Primary Productivity जितना मेरे पास है, उसमें से कुछ छोटा सा भाग मुझे ले लेना होगा अपने रेस्पिरेशन को कैरी आउट करने के लिए। भाई सांस लोगे तो ही तो जिंदा रहोगे, और जिंदा रहना है तो सांस लेना है, सांस लेना है तो एनर्जी चाहिए, एनर्जी चाहिए मतलब ब्रीदिंग, इजंट it? और एनर्जी को यूटिलाइज या एनर्जी का फॉर्मेशन करना है मतलब रेस्पिरेशन। तो रेस्पिरेशन एक बहुत बड़ी फेनोमेनन है जिसमें मैं काफ़ी हद तक एनर्जी को यूज़ कर लूँगी। इसीलिए जो ग्रॉस Primary Productivity है उसमें से मुझे रेस्पिरेशन में यूटिलाइज होने वाली एनर्जी को माइनस कर देना चाहिए। और जैसे ही मैं जीपीपी से आर माइनस करती हूँ, I will get net primary productivity. अब ये मेरी इनकम है, है ना, मेरे एक्सपेंसेस में हटा दूँ तो जो मुझे मिला है वो क्या है, मेरी इनकम है। तो अगर इनकम आपको निकालनी हो टोटल तो वो कैसे निकालेंगे, जीपीपी, जीपीपी माइनस are कर दीजिए, रेस्पिरेटरी, I mean respiration में यूज होने वाली एनर्जी माइनस कर दीजिए, you will get NPP, net primary productivity. मेरी सेविंग्स ही मेरा असेट है बच्चों, ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस असेट को मैं कब यूज करूँगी, जिस दिन मुझे खाने को कुछ नहीं मिलेगा, है ना, जब मुझे बहुत तेज़ भूख लगी होगी। तो जिस समय मुझे भूख लग रही है उस समय मैं क्या यूज़ करूँगी, जो पहले मैंने स्टोर करके रखा था। तो ये जो स्टोर किया है ये आगे काम में आने वाला है, इसलिए मेरा असेट हो गया, है ना। यही रीज़न है कि हम इन दोनों टर्म्स को पढ़ रहे हैं। तो हम कुछ भाग एनर्जी का तुरंत उपयोग कर लेते हैं और कुछ भाग हम आगे चल के यूज़ कर पाते हैं। अब मैं इसे फॉर्मूला के फॉर्म में, ये यहाँ मैंने एक्सप्लेन कर दिया है आपको, अब मैं एक आपको फॉर्मूला फॉर्म में इसे दिखा देती हूँ। So this is rate of biomass production. I am so sorry I skipped two slides altogether.
हमने ये सारी बातें कर ली हैं बच्चों। तो ये जो हमारी ग्रॉस Primary Productivity है, इसे एक्सप्रेस करने के लिए हमने एक यूनिट के बारे में भी डिस्कशन कर लिया है। It is gram square per, I mean, per gram square per year है। पर ईयर, ये ईयर एक दो तीन जो भी रेफरेंस पॉइंट आपको रखने हो आप रख सकते हैं। ये प्रोडक्टिविटी अलग-अलग इकोसिस्टम को कंपेयर करने के लिए ली जाती है। एज वी ऑलरेडी डिस्कस्ड, मैंने आपको बताया था कि जिस इकोसिस्टम की, अ, जीपीपी ज़्यादा होगी, इवन एनपीपी ज़्यादा होगी बेटा, वो इकोसिस्टम ज़्यादा स्टेबल और प्रोडक्टिव माना जाएगा, राइट। और हो सकता है, हो क्या सकता है, इनफैक्ट ऐसा होगा ही कि आपको वहाँ पे डाइवर्सिटी भी काफ़ी अच्छी खासी दिखे, है ना, क्योंकि जहाँ एनर्जी होगी वहीं तो लोग होंगे, वहीं तो ऑर्गेनिजम्स होंगे, इसीलिए जिसकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है वहाँ पे आपको ऑर्गेनिज्म ज़्यादा दिखेंगे। दो टाइप की प्रोडक्टिविटी है हमारे पास, GPP gross primary productivity, net primary productivity जो जीपीपी माइनस आर होती है, राइट। सो रेस्पिरेशन के हो, में होने वाले लॉसेस को आप इग्नोर कर दीजिए। So what you will left with, you will left with only NPP, right. So this is the representation. अच्छा मुझे एक बात बताइए, अ, अगर एनपीपी, जरा सोच के देखिए बेटा, आप ही सोच के देखिए, क्या एनपीपी कभी जीरो हो सकता है? नेट Primary Productivity जीरो हो सकती है? नॉट पॉसिबल, क्योंकि आप इतना ज़्यादा रेस्पिरेशन तो कभी करेंगे ही नहीं कि जीपीपी के बराबर वैल्यू हो जाए, right. So net primary productivity can never be zero. क्या जीपीपी जीरो हो सकता है बेटा? ग्रॉस Primary Productivity क्या कभी भी जीरो हो सकती है? Think about it. Again it is not possible, क्योंकि कुछ ना कुछ तो बनाओगे ही भाई। जब आपने फोटोसिंथेसिस किया है तो कुछ तो प्रिपेयर किया ही है ना, और कुछ प्रिपेयर किया है तो जीपीपी ना तो कभी नेगेटिव हो सकता है ना कभी जीरो हो सकता है। It will be always on a higher side, isn't it. अब जरा सोच के देखो, क्या एनपीपी जीपीपी के बराबर हो सकता है? हाँ बिल्कुल हो सकता है। बताऊं मैं कब हो सकता है? जब तुम इस रेस्पिरेशन को थोड़ा सा कम कर दो, है ना, जैसे ही तुमने रेस्पिरेशन को मिनिमाइज किया तो तुम्हारा जीपीपी और एनपीपी बराबर बैठ जाएगा। पता है क्या और एक करना पड़ेगा आपको? जीपीपी को रेस्पिरेशन, सॉरी जीपीपी को एनपीपी के बराबर लाने के लिए आपको फोटोसिंथेसिस का रेट बढ़ाना होगा, रेस्पिरेशन का रेट कम करना होगा। तो जैसे ही तुमने फोटोसिंथेसिस का ओवरऑल रेट बढ़ा दिया, रेस्पिरेशन का रेट कम कर दिया, GPP will be nearly equal to NPP. तो yes it is possible, right. ये कुछ, अ, कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। एनसीईआरटी में कहीं लिखा नहीं है बेटा, लेकिन क्वेश्चन इन्हीं जोन से पूछे जाते हैं, है ना, यहीं पे वो आपका कॉन्सेप्ट चेक कर लेते हैं, इसलिए एनसीईआरटी रटना नहीं है, समझना है, राइट। सो ये हमने Primary Productivity के बारे में बात की, अब हम बात करेंगे Secondary Productivity के बारे में, ओके।
चलिए Secondary Productivity के बारे में बात कर लेते हैं बेटा। प्राइमरी हमने डिस्कस कर लिया है, अब Secondary Productivity किसे बोलते हैं वो देखा जाए। Primary Productivity में तो प्रोड्यूसर्स का इन्वॉल्वमेंट है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो प्लान्स हैं वो प्रिपेयर करते हैं और वही मेन प्रोड्यूसर्स हैं। लेकिन इन प्लान्स को कंज्यूम करने वाले मेरे पास कंज्यूमर्स हैं, तो plants are consumed by consumers, right. In consumers के भी तो अंदर कुछ ना कुछ बिल्डअप होता है। भाई कंज्यूमर ने जब प्लांट को कंज्यूम कर लिया तो अभी इस कंज्यूमर के पास भी सब्सटेंसेस बनेंगे, तो कंज्यूमर भी कुछ ना कुछ प्रिपेयर करके देगा। तो कंज्यूमर जो आपको बना के दे रहा है ना बेटा, that is called as Secondary Productivity. Primary is done by plants, ध्यान रखेंगे, and Secondary, uh, Productivity, uh, spelling error है, please consider it. So it is productivity. Primary Productivity producers बनाते हैं, Secondary Productivity consumer बनाएगा। भाई मैंने जब किसी प्लांट को खाया बेटा तो उस प्लांट के अंदर के जो प्रोटीन्स थे वो मैंने रिसीव किए। मैं इन प्रोटीन्स को डायरेक्टली नहीं यूज़ कर सकती क्योंकि मेरे शरीर में प्रोटीन्स अलग रिक्वायर्ड हैं। मैं क्या करूँगी, इन प्रोटीन्स को ब्रेक कर दूँगी, राइट। ब्रेक करने के बाद मैंने इन्हें अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट कर दिया और फिर उन अमीनो एसिड्स को यूज़ करके मैंने नया प्रोटीन फॉर्म कर लिया, राइट। तो हमने जब नया कुछ प्रिपेयर किया है हमारे शरीर में, मतलब कंज्यूमर ने अपने लिए कुछ नया बना लिया है, तो उसे हम बोलते हैं Secondary Productivity. So I have Primary Productivity and then Secondary Productivity. देखिए ये इस रैबिट ने किसी प्लांट को कंज्यूम किया है, मतलब उसने एनर्जी ली है प्लांट से। वो एनर्जी जब रैबिट के पास पहुँची तो रैबिट अपना नया बायोमास बनाएगा बेटा, और वो नया बायोमास क्या कहलाएगा, Secondary Productivity. उसमें से कुछ भाग जो भी उसने लिया है वो कुछ भाग में से तो कुछ रेस्पिरेशन में एज अ रेस्पिरेटरी, अ, वेस्ट बाहर निकल गया, क्योंकि रेस्पिरेशन में आपने उस एनर्जी को जब यूज़ कर लिया तो वो एनर्जी का कुछ भाग एज अ वेस्ट आपके शरीर में से निकलेगा, एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ हीट निकलेगी, प्लस कुछ आपने यूज़ कर ली, प्लस फिर जो आपने वेस्ट प्रोडक्ट्स बनाए वो वेस्ट प्रोडक्ट्स भी आपने रिमूव कर दिए। अब जो बचा, जो आपके शरीर में रह गया है, उसे हम बोलते हैं Secondary Productivity. तो Secondary Productivity मतलब नया बायोमास जो कि कौन बनाएगा, मेरा सेकेंडरी कंज्यूमर। इसमें जो भी फूड कंज्यूम किया है और जो भी एनर्जी आपको डाइजेशन में लगी है उन दोनों को माइनस करेंगे, रेस्पिरेशन को माइनस करेंगे, तो जो बचेगा that will be the new biomass prepared by my consumer, right. So that is called as Secondary Productivity. आइए अब जरा एक क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। I am so sorry I skipped it quickly. Secondary Productivity is the rate of formation of new organic matter by, कोई नया ऑर्गेनिक मैटर आपका कौन सा ऑर्गेनिज्म बनाएगा जिसे हम Secondary Productivity बोलते हैं। तो प्रोड्यूसर तो बेटा Primary Productivity बनाता है, है ना। अ, जो मेरा पैरासाइट है वो प्राइमरी, अ, जो मेरा जो प्रोड्यूसर है उसी को खा के उससे एनर्जी डिराइव करता है।
कंज्यूमर जो है वो डेफिनेटली, क्योंकि अभी रैबिट हमने एग्जाम्पल देखा तो वो किसी प्लांट को कंज्यूम करके अपना नया बायोमास बना रहा है, तो this could be the option, है ना। लेकिन मैं लास्ट भी देख ही लेती हूँ, डिकम्पोजर। डिकम्पोजर का रोल क्या है बेटा? ये जो डिकम्पोजर है ना, ये तो चीज़ों को सिर्फ ख़त्म करने का काम कर रहे हैं, तो ये कोई बायोमास नहीं प्रिपेयर कर रहे, सिर्फ चीज़ों को डिजोल्व कर रहे, ख़त्म कर रहे हैं, तो इसलिए आंसर वुड बी सी। तो consumer is the right answer which is going to prepare secondary primary productivity, right? So here is the answer. Explanation I have already given you, I am so sorry. या एक्सप्लेनेशन मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो बायोमास जनरेट होगा कंज्यूमर द्वारा, that is called secondary productivity.